अब यह विए वेलकम दो दा चैनल दा जोरावर क्लासेज और आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं मैं आज की हमारी करेंट अफेस की क्लास में यह होगी आपकी 17 ओफ मार्च की करेंट अफेस की क्लास and my dear friends कोर्स का जो ओफर चल रहा था अब वो समाप्त हो गया है कल रात 12 बजे के बाद वो समाप्त हो चुका है अब कोर्स आपको 2999 पर नहीं मिलेगा जो 1000 रुपे का आपका ओफ था वो हो गया है खतम अब यह कोर्स आपको दिया जाएगा 3499 हमने 1000 नहीं 500 रुपे ही बढ़ा जाए लेकिन भई ओफ एक सिमित समय तक ही अच्छा लगता है अगर उसको ओफ को हम रेगुलरी कर देंगे तो ओफ वाला मजा खराब हो जाएगा ठीक है तो भई अब हमने मैंने अपने टीम से बात करके इस पे सिर्फ 500 रुपे बढ़ाए हैं आपके तो अब जो है आपक करके स्टोर सेक्शन में जाएं जैसे आप स्टोर सेक्शन में क्लिक करेंगे तो आपको के वी एस पी आटी का कोर्स मिलेगा उस पे क्लिक करते ही आपके पास आएगा बाय का ओप्शन और आप बाय पे जाके मल्टीपल मैथर्ट्स आप पे टीम से कर सकते हैं आप फोन पे से कर सकते हैं, जैसे भी आपको ठीक लगे, बहुत सारे आप कार्ड से कर सकते हैं, आप इंटरनेट बैंकिंग से कर सकते हैं, आप गूगल पे से कर सकते हैं, जैसे भी आपको सूलियत हो, उससे आप पे कर सकते हैं, और आप उसके बाद स्टोर सेक्शन में ही तुरन दुबा लोगता मामले, खाद्य एवं सारजनिक वितरन मंत्राले ने परवाशी मजदूरों की मदद हे तू, किस एप को लॉंच किया, यह हो गया, जी स्टार कॉश्यन, मिनिस्ट्री ओफ कंजूमर अफेर्स और फूड और पब्लिक डिस्टिबिशन विच आप तू है, और यह है वहाँ, मेरा राशन आप, मेरा राशन आप जो है, उन मजदूरों के लिए लॉंच किया गया है, जो माइग्रेट करते हैं, एक जगह से परवाशी होते हैं, अपन तो उन लोगों के लिए मेरा राशन आप जो है लॉंच किया गया है, सरकार ने परवाशी मजदूरों की मदद करने के लिए राशन आप लॉंच किया है, मेरा राशन आप, भारत सरकार दुआरा शुरू की गई वन नेशन, वन राशन कार्ड योजना का ही हिस्सा है, इसे उब्भोगता मामले खाद्य और सारजनिक वित्रन मंत्राले द्वारा लूँच किया गया है इस एप के जरिए ऐसे मजदूरों को काफी मदद मिलेगी जो काम के सिलसले में एक जगा से दूसरी जगा पर जाते रहते हैं देखा होगा कि इस बार जब कोरोना आया था और लोकडाउन के बाद जो मजदूरों के स्थिती बनी थी वो पूरे देश ने देखी है तो उसी को देखते हुए ये मेरा राशन आप जो है बरसरकार द्वारा उनके उब्भोगता मामले खाद्य और सार्जरिक वित्रन मंत्राले जो है उनके द्वारा लोंच किया गया है तो यहाँ पर कोश्चन ये भी आ सकता है कि एप कौन सा लोंच हुआ है कोश्चन ये पूचा जा सकता है कि ये एप मेरा राशन आप किस मंत्रा ने लनोच किया है तो आपका अंसर होगा उब्भोगता मामले खाद्य और सार्जरिक वित्रन मंत्राले चीक है ना तो भई य ये सब चीजे और किस योजना पर मतलब जो आपकी वन नेशन वन राशन कार्ड की योजना चल रही है उसी का ये एक क्या है हिस्सा है ये चीज़ भी ध्यान रखनी है ठीक है ना बनगे ना तीन चार कोश्चन एक ही कोश्चन से तो इस तरीके से ही अपने नोट्स बनाने आप शुरू करें या करते हैं पहले से तो अच्छा है लेकिन कोश्चन जो है इसी तरीके से हमें पढ़ना है नेक्स्ट कोश्चन नमबर टू भारते क्रिकेट टीम के किस पूर्व कप्तान को भारतिये पेशावर गोल्फ टूर के बोर्ड के सदश्य के रूप में सामिल क और यह हैं आपके कपिल देव आपको पता होगा यह क्रिकेट के बाद गोल्फ का बड़ा शौक रखते हैं और इनहीं को मेंबर बनाए गया है पारते क्रिकेट टीम के पूर्व कपतान और दिगज क्रिकेटर कपिल देव को भारतिये पेशेवर गोल्फ टूर यानि की पी काम करें तो भाई ये कोशिचन भी आपका आज का स्टार कोशिचन होता है आप से पूछा जा सकता है कि PGTI के बोर्ड मैंबर में किस पूर्व भारतिय कर्किट कप्तान ने सदस्टा हासिल की है ठीक है जी कपिल देव कोशिचन नमडर लेते हैं आज का थरी निम्न में से कौन सा देश UAE को पीछे छोड़ कर भारत का दूसरा सबसे बड़ा तेल आपूर्थी करता देश बन गया है which of the following country has become the second largest oil supplier in India surpassing UAE और ये हैं भहिया आपके अमेरिका US से जो है second largest बन गया है UAE पहले second पर आता था उसको पीछे छोड़ दिया है साउधी अरब को पीछे छोड़ कर अमेरिका अब भारत का दूसरा सबसे बड़ा तेल आपूर्थी करता बन गया है भारत विश्व का तीसरा सबसे बड़ा आया तक और उब्भोगता है भारत ने तेल उत्पादक देशों से बार-बार आपूर्ती बढ़ाने की अपील की है जिससे वैशिक आर्थिक सुदार में मदद मिल सके ध्यान है यह रखना है अमेरिका जो है सेकिंड नमबर पे आ गया है जब बात करते हैं तेल आपूर्ती घरता की भारत के लिए कोश्यन नमबर फोर्थ यह हो गया जै आपका स्टार कोश्यन आज का भारत के लिए टी ट्वेंटी क्रिकिट में सबसे ज़ादा विकिट लेने वाले बोलर निम्ड में से कौन बन गए है कल कोश्यन हमने किया था कि 3000 बनाने वाले विश्व के पहले बल्ले बाज वो विराट कोली थे आज हम बात कर रहे हैं which of the following bowler has become the highest wicket taker in T20 cricket for India for India है यहाँ पे वर्ल नहीं है तो इंडिया के लिए है युजविंदर चहल इसका अंसर आपका है युजविंदर चहल युजविंदर चहल T20 में इंडिया की तरफ से सबस्यादा T20 cricket में सबस्यादा wicket लेने वाले बोलर बन गए इंग्लैंड के खिलाफ पहले T20 मुकाबले में टीम इंडिया को 8 wicket से हार का सामना करना पड़ा लेकिन नरेंदर मोदी स्टेडियाम में खेले गए इस मैच में टीम इंडिया के स्टार स्पिनर युजविंदर चहल इतियास रचने में कामियाब हो गए चहल T20 फोर्मेट में जस्पीरित बुम्रा को पचाड़ कर इंडिया के लिए सबसे जादा wicket लेने वाले गेदबाज बन गए इस wicket के साथ ही इंटरनेशनल T20 में चहल के विक्तों की संक्या साथ हो गई है T20 इंडरनेशनल में जस्पीरित बुम्रा 50 मैचों में 59 wicket ले चुक है जस्पीरित बुम्रा पहले नंबर वन थे अब आगे हैं सेकिंड आपको पता भी होगा उन्होंने अभी शादी की है फिलाल में और उसी का फायदा उठाते वह जो इंदर चहल आगे निकल गए हैं वो नंबर वन बन गए हैं T20 में सबस्यादा wicket हासिल करने वाले पहले भारते जिन्होंने 60 wicket भी लिये हैं question number 5 जम्मू कश्मीर परशाशनिक परिशद ने आवाश और शहरी विकास विभाग में के कितने लाक रुपे तक के ब्याजमुक्त रन परदान करने का प्रस्ताव को मंजूरी दिये जम्मू कश्मीर Administrative Council has approved the proposal of Housing and Urban Development Department to provide interest-free loan up to how many lakhs और यह दो लाक तक interest-free loan जो है देने की मंजूरी दी गई है जम्मू कश्मीर परशाशनिक परिशद ने आवाश और शहरी विकास विभाग के दो लाक रुपे तक के ब्याजमुक्त रिंड परदान करने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दिये यह मंजूरी उप राजजपाल मनोज सिना के नित्वत में दी गई है यह ब्याज मुक्त रिंड दस सालों की अवदी के लिए प्रदान किया जाएगा इसमें छे महीनों की मोलत भी शामिल है इस रिंड राशी को पच्छिस सो रुपे की माशिक किस दुवारा चुकाया जा सकता है बहुत ही अच्छा स्याप लिया गया है कोशन लेते हैं कोशन नमबर सिक्स अंतरास्ट्य सोर गटबंदन के महाने देशक के रूप में इन में से किस ने पदबहार समवाला है ग्रेंड किया है अपके अजे माथूर जो है डारेक्टर जोनल ऊप इंटलिजेंस सोलर अलाइंस के जो हैं चुने गये हैं अजय मातूर ने अंतराष्टे सोर गटबंदन के माने देशक का पदभार समवाला है जलवायू परिवर्तन पर परदान मंतरी की परिशद के सदस्य मातूर तेरी और बिजली मंतराले के अधीन आने वाले उर्जा दक्ष्ट ब्योरों के माने देशक रह चुके है उनकी न्यूकती चार साल के लिए की गई है जिससे अगले कारेकाल के लिए बढ़ाया जा सकता है अभी चार साल तो रहेंगी अगले भी बढ़ाया जा सकता है तो आज है मातूर आपको ध्यान रखना है अंतराष्ट्रे सोर गटबंदन के माने देश अक्यानी की डारेक्टर जनरल के पद पर चुने गए हैं। Q7 निन में से किस राज्ये ने कला नमक चावल महुतसव आयुजित किया है। In which of the following state will the कला नमक राइस फेस्टिवल will be organized और यह है आपका उत्रप्रदेश। कला नमक से याद रखना कला नमक राइस फेस्टिवल कहां पे उत्रप्रदेश में। उत्रप्रदेश की मुख्य मंत्री योगी अधित्यनात ने कोशना किया कि राज्ये कला नमक चावल महुतसव का आयुजित करेगा। कला नमक चावल गुद्ध के महापशाद के रूप में प्रतिष्टित है तो ध्यान रखना है कला नमक से याद रखना है आपको उत्र प्रदेश question number next लेते है question number 8 यह है आपका star question international day of happiness कम मनाया जाता है when is the international day of happiness is celebrated और यह 20 मार्च को जो है हम लोग मनाते हैं क्या international पूरी दुनिया में international day of happiness खुशी का अंतर राष्टे दिवस 20 मार्च को मनाया जाता है इस दिन का उद्देश्य दुनिया भर के लोगों के जीवन में खुशी के महत्व को पहचानना है ठीक है यह दियान रखना है question आ सकता है क्योंगी नया question है question number 9 लेते हैं आज का 15 March को किस राष्टे के पूर्व रास्टपती को 4 महीने के लिए जेल भेजा गया है यह भी star question है जी और यह है आपके बुलीविया बुलीविया के रास्टपती को 4 महीने के लिए जेल भेजा गया है 15 March को पूर राष्टपती जिनिन एंज को 15 मार्ज 2021 को चार महीने के लिए जेल भेज दिया गया है जाच करताओ का आरोप है कि उन्होंने एक तक्ता पलट में मदद की थी जिसके करण 2019 में लंबे समय के नेता स्वो मोर लेस को सत्ता से हटा दिया गया आप यहाँ पर कोश्चन यह भी बन सकता है कि बुलवोलिया के किस राष्टपती को चार महीने के लिए जेल भेजा गया है तो आंसर हो जाएगा आपका जिनीन एंज ठीक है यह नाम भी आपको यहाँ पर ध्यान रखना है आज का लास्ट कोश्चन लेते हैं कोश्चन नमबर टेंथ यह आपका आज का सूपरस्टार कोश्चन है बाला फैक में नया राष्टे रिकोर्ड क्या है वट इस दे न्यू नाशनल रिकोर्ड इन जैवलिन थ्रोर यह है आपका 63.24 मीटर और यह महीला वर्क का है भारतिय जैवलिन थ्रो अनू राणी ने 24 वे फैटरेशन कॉप सीनियर एटलेटिक्स चैंपियंशिप के उधगाटन के दिन 15 माल 2021 को 63.24 मीटर के प्रियास के साथ नया रिकोर्ड बना दिया है जो की नेत्वत सुभाष नैशनल इंसिच्टूट ओफ स्पोर्ट कॉम्पलेक्स में आयोजित हुआ एक अधबुत प्रिदिशन के बावजूत अनू राणी 64 मीटर के ओलंपिक योगधा अंको पार करने में विफल रही अगर इनके 64 वाला हो जाता तो यह ओलंपिक के लि अनूरानी ने बनाए आपसे जगय का नाम पूचा जा सकता है सुभाष इंटरनेशनल इस्टूट ओफ स्पोर्ट और कॉम्पलेक्स ठीक है तो यह चीज़े थोड़ी धियान रखनी है इस आधर टोप 10 कोस्टिंस फूट टुडए अगर पसंद आया तो भाई शेर करो ला चले आविमेंट टेक केर बाई